हलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों, मैं आप शुपारिक आप सभी का योगा वाली योट्यूब चैनल पर किल्षे स्वागत करता हूँ आज हम तनाव और ठकान को दूर करके अपनी इम्मुनिटी को बढ़ाने के लिए ओम चेंटिंग करेंगे ओम चैन्टिंग आप सभी जानते हैं बहुती पावर्फुल योगा है इसे करने से हमारा मन शान्त होता है हमारी इम्मुनिटी बढ़ती है हमारे शरीर में बैलेंस आता है और पॉजेटिव एनरची का संचार हमारे शरीर में बढ़ता है और नकरात्म हो जाए हमारे शरीर से बाहर निकल जाती है दोस्तों इसे करना बहुती आसान है इसे करने के लिए आराम से सुखासर पर बैठ जाएं अगर आप सुखासर में नहीं बैठ सकते हैं तो आप आराम से चेर पर बैठ जाएं अपनी कमन को सीधा रखें अपने ओम का उचारण करते हुए सांस को धीरे धीरे बार छोड़ देना है जितना लंबा हो सके उतना लंबा आपने को करना है लेकिन धियान रखे जब हम ओम का उचारण कर रहे हो तब हमारे धिमात में कोई भी ख्याल नहीं आ रहा हो कोई भी चिंता नहीं हो हम पूरी तरह से यह पीपे उपस्तित हो और ओम का अपचान गर रही हो और इस परम ब्रम परम ऊण़जा को मJust कर रहे हो दोस्तो तो सो च्मई पर ओर आराम से कर घहरा स्सक्रान करते हो नदर ले आराम आराम से करना है और जितना लंबा और ज्यादा देर तक आप कर सकते हैं उतना बहतर होगा ओम के उचारण करने से हमारा फोकस बढ़ता है हमारा द्रान सभी चिंताओं से हट जाता है और हमारी सांसों पे आ जाता है जिससे हम बहुती बेंतर मेंसूज करते हैं दिन बर की हमारी पकान दूर होती है नकरात्मक उठ जाएं हमारी सांस के साथ बाहर चली जाती है और हमारा फोकस बढ़ता है और हम तनाव मुख हो जाते हैं दोस्तों तो इसको हम 10 से लेके 108 बार तक कर सकते हैं एक बार फिर करके लेखते हैं गोम के उचारण करने से हमारे शरी में सकरात्मक उठाओं का सचाथ होता है नकारात्मक उचा, सकारात्मक इस्पंदन की वज़े से बाहर चली जाती है, हमारे शरील से दूर हो जाती है और आप मेरे साथ करें, आराम से करें, पुरा फोकस के साथ करें, पुरे मन से करें, क्योंकि ओम समस्त हो जाओं का समलित रूप है, इसके उचारण करने से हम बहुत बहुतर मैसूस करते हैं, सकारत बर मैसूस करते हैं, तनाव मुक्त हो जाते हैं, और बहुत अच्छा मैसू तो एक बार फिर करके देखते हैं स्टार्ट करते हैं ओम के उचारण करने के अनेकों फायदे हैं इससे हमारी मेमरी पावर बढ़ती है हमारा मन शान्त हो जाता है और हम सकारत पर मैसूच करते हैं दोस्तों हमारी दिनबर की दिनचर्या को अच्छे से जी सकते हैं अच्छे से हमारे जीवन को प्लाइन कर सकते हैं अच्छे से हम सभी कामों को कर सकते हैं तो मैं आशा करता हूँ आप हर रोज 10 से लिके 108 बार ओम का उचारण करेंगे ओम के उचारण को करते समय पूरा ध्यान ओम के उचारण पर रखेंगे इदर उदर की चिंताओं को हटार देंगे 5 मिलिट अपने आपको देंगे और हर रोज ओम के उचारण करेंगे हर रोज ओम के उचारण करने के बाद आपको कैसा महसूस हुआ आपने क्यान बव किया आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं आप किस तरह से उनका उस्चारण करते हैं और आप कितनी देर इसका भ्यास करते हैं अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइफ करें अपने फ्रेंट्स करें सोचल मीडिया पर शेयर करें तेंक्स पो वाच्छिंग, तेंक्यु दोस्टो